ज्ञानी बनकर मत नीरस उपदेश दीजिए, लोक कर्म भव सत्य, प्रथम सत्कर्म कीजिए। ये पंक्तियाँ सुमित्रा नंदन पंत की कलम से निकली थीं और आज की ये विशेष चर्चा हम सबके प्रिय साहित्यकार पंत पर आधारित। परिचय करवाना चाहूँगी हमारे स्टूडियो में मौजूद दो विशिष्ट अतिथियों के साथ। सबसे पहले श्रीमती मंजू रानी सिंह, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में। आप बतौर हिंदी प्राध्यापिका विश्व भारती विश्वविद्यालय में कार्यरत थीं, वहाँ के लैंग्वेज डिपार्टमेंट में बतौर प्रिंसिपल भी आसीन रहीं और लिखती हैं, साहित्यकार हैं। दूसरी अतिथि हमारी आज की श्रीमती रीता भट्टाचार्य, बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। मुख्य प्रबंधक राजभाषा के बतौर आप कार्यरत रहीं और फिलहाल साहित्य जगत से आपका नाता है। आपके लेख प्रकाशित होते रहते हैं विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में। चर्चा को आगे बढ़ाना चाहूँगी। सबसे पहले मंजू जी से मैं जानना चाहूँगी कि हम सब ये जानते हैं पंत जी ने बहुत ही बाल्यकाल में या फिर माँ को तो उन्होंने देखा ही नहीं, उनके जन्म के बाद ही माँ उनकी चली गई, तो प्रकृति को उन्होंने अपनी माँ मान लिया था। एक बहुत ही सुंदर नाता था प्रकृति और पंत के बीच। इस पर अगर आप रोशनी डालना चाहें।
हाँ बिल्कुल, आपने बहुत मुख्य बात कही पंत जी के बारे में। असल में पंत जी का जन्म जो हुआ वो अल्मोड़ा में हुआ और कौसानी घाटी जो थी और वहाँ पर्वत प्रदेश, पूरी प्रकृति का बिल्कुल सौंदर्य फैला हुआ था। तो यह बड़ा दुखद है किसी भी बच्चे के लिए कि दो चार घंटे के बीच में ही उनकी माँ चली जाए और पंत जी के साथ ऐसा ही हुआ। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमें बिल्कुल ये सोचने की बात है कि ऐसा बच्चा जिसको लोक भाषा में कभी टूअर कहते हैं, कभी बेनम बेनमा कहते हैं, यानी कि वो अब कैसे पालन होगा, और दूध कटु भी कहते हैं जिसको, जिसने दूध ही माँ का नहीं पिया। तो ऐसे बच्चे का जो विकास होता है दो तरह का होता है। एक होता है डिप्रेशन में, वो डिप्रेस्ड होता है, और एक होता है कि उसका विकास इतना विराट हो जाता है, शाश्वत के साथ उसका संबंध हो जाता है, तो वो वैश्विक चेतना से जुड़ जाता है। मैं पंत के लिए ये कहना चाहूँगी कि बचपन से ही उन्हें प्रकृति की गोद मिल गई।
जी।
और प्रकृति में जो उन्होंने अपना एक विकास पाया, यानी प्रकृति को माँ बच्चा तो क्या मानेगा, प्रकृति ने वैसे ही उनका पालन पोषण कर दिया जैसे एक बीज को जब हम मिट्टी में डालते हैं तो सारे तत्व जो प्राकृतिक हैं खुद ब खुद उस बीज को पनपने में, विकास करने में लग जाते हैं।
जी। पनपने में सहयोग करते हैं। जी। जी।
और ऐसा पेड़ आपने देखा होगा कि ऐसा पेड़ हमेशा जीवन देता है, उसे सींचने की ज़रूरत व्यक्ति को नहीं पड़ती है। तो हमेशा देखिए कि पीपल, बरगद, इन सब के बारे में कहा जाता है कि उसके बीज रोपे नहीं जाते, बल्कि पक्षी जो हैं उनके बीज खा लेते हैं और उनके पेट में प्रोसेसिंग होती है।
जी।
और उस प्रोसेसिंग से वो बीज मिट्टी में पड़ जाता है और फिर से बरगद मिल जाता है। यानी पंत को एक विशाल प्राकृतिक गोद मिला था जहां उनका विकास हुआ और उन्होंने बचपन में वह सब देखा, अनुभव किया कि किशोर वय में उनका एक साथी भी होता है, मतलब लड़की भी हो सकती है, साथी होती हुई होगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उन्होंने एक पंक्ति लिखी है जो बहुत फेमस है उनके लिए कि बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, छोड़ छोड़ प्रकृति की आ, माया और द्रुमों की छाया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन।
जी।
यानी कि जहाँ प्रकृति इतनी विशाल फैली हुई है और इतना इतना उसका आकर्षण है, उसमें खुद ही रोमांस है, तो केवल एक सीमित जीवन को उन्होंने बहुत बचपन से देख लिया था और उन्होंने प्रकृति के लिए बहुत सारी कविताएं लिखी, जिसमें मैं कहना चाहूँगी कि सबसे पहले जो उन्होंने ये किया कि प्रथम रश्मि का आना रंगिनी तूने कैसे पहचाना।
जी, जी।
तो मैं उसकी कुछ पंक्तियाँ आपको सामने लाना चाहती हूँ जिससे कि अच्छा लगेगा सुनने में कि प्रथम रश्मि का आना रंगिनी तूने कैसे पहचाना, कहाँ कहाँ है बाल विहंगिनी तूने पाया यह गाना।
जी।
तो यह जो प्रकृति का ऑब्जर्वेशन है, मतलब यहाँ मैं आ, किसी बच्चे को पंत को पढ़ाने जैसी बात नहीं है।
जी।
यहाँ जो हम आपसे चर्चा कर रहे हैं और जो लोग सुन रहे हैं वो इस विकास को कुछ अलग दृष्टि से, मनोवैज्ञानिक दृष्टि से देखते हैं।
जी, जी।
तो ये जो हमारा ऑब्जर्वेशन है प्रकृति के प्रति, प्रथम रश्मि का आना रंगिनी तूने कैसे पहचाना, कहाँ कहाँ है बाल विहंगिनी, पाया तूने यह गाना।
हम्म हम्म। आप यहाँ एक एक ज़रा सा टोकना चाहूँगी क्योंकि यहाँ पर एक दूसरा पक्ष भी आ जाता है। जैसे आपने मनोवैज्ञानिक एक यहाँ पर एक आयाम दिया है, जब बड़े हो रहे थे तो वहाँ से मैं रीता जी से जानना चाहूँगी, मंजू जी की बात को ही आगे बढ़ाना चाहूँगी कि यहाँ पर एक प्रश्न और उभरता है कि बड़ी ही बचपन में उन्होंने अपना नाम बदला, क्योंकि वो जब पैदा हुए थे तो सुमित्रा नंदन पंत नहीं कहलाते थे, तो गोसाई दत्त थे वो।
जी। गोसाई दत्त थे।
तो वो बताएं आप दर्शकों को, और कितनी छोटी उम्र में उन्होंने इतना बड़ा एक निर्णय लिया इस पर।
बहुत छोटी उम्र में। हाँ जी, हाँ जी। तो कौसानी के वर्नाकुलर स्कूल में उनकी प्राथमिक शिक्षा हुई। उसके बाद जब वो अल्मोड़ा में गए तो उनको कौसानी का सौंदर्य, प्राकृतिक सौंदर्य और वो एकाकीपन वहाँ पर जाकर वो उनको नहीं मिला। और उनको क्या मिला, अल्मोड़ा के हाई स्कूल में जब एडमिशन लेने गए तो उनको वहाँ पर वहाँ के नगरीय जीवन की सुविधाएं दिखाई दी और उनको वहाँ का जो समाज था, सामाजिक परिवेश था, उसने उनको बहुत प्रभावित किया। इतना प्रभावित किया कि जब वो हाई स्कूल में एडमिशन के लिए गए तो उन्होंने अ, सबसे पहले उनको ये लगा कि नेपोलियन के चित्र को उन्होंने देखा।
केश विन्यास की अगर हम बात करें तो उसमें इसकी छाप स्पष्ट नजर आती है और उन्होंने भी कहा है कि उन पर प्रभाव था।
केश विन्यास के लिए, हाँ। तो हाँ, हाँ जी, हाँ जी, हाँ। तो ज, जब उन्होंने एडमिशन लेने के लिए गए तो उनको लक्ष्मण का आदर्श चरित्र उनको बहुत प्रभावित कर गया और तब उन्होंने खुद ही अपना नाम कहा कि मैं बदल कर अब मैं गोसाई दत्त नहीं रहूँगा और सुमित्रा नंदन पंत रहूँगा, क्योंकि सुमित्रा नंदन लक्ष्मण के पुत्र थे।
जी जी जी।
तो उन्होंने अपना नाम बदल कर सुमित्रा नंदन कर लिया।
ये ये विचार भी अगर मन में उत्पन्न हो, एक बच्चा कितनी टेंडर होती है उस वक्त, हृदय कितना कोमल होता है, तो ये अपने आप में बहुत बड़ा एक निर्णय था।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी। जी।
लेकिन यहाँ से जो शुरुआत हुई या फिर अपने फैसले खुद लेना या फिर अपने लिए राह खुद चुनना, अगर इन बातों की हम आगे अगर हम देखते हैं किस तरह से ये चीज़ें जी घूमती हैं, तो उनकी सर्जना की तरफ अगर हम घूम जाएं या वो मोड़ हम देखें तो छायावाद की बात आती है।
खुद लेना, स्वावलंबी होना। जी। जी बिल्कुल।
तो वहाँ पर उनके साथ जो और भी लोग हैं, जो चार स्तंभ हम जानते हैं, मंजू जी से पूछना चाहूँगी कि वो किस तरह उनसे अलग थे।
हम्म
दोस्ती हालांकि काफ़ी थी एक दूसरे के साथ।
हम्म। बिल्कुल प्रसाद, जयशंकर प्रसाद पंत जो है वो तो तीसरे तीसरी कड़ी है लगभग तो मैं जयशंकर प्रसाद, निराला, पंत और महादेवी।
महादेवी।
तो पंत जी के बारे में ये है कि वे अभिव्यंजना शिल्प जो है, छायावाद के बारे में एक विशिष्ट बात हमें जान लेनी चाहिए कि यह नवजागरण की तीसरी लहर से पैदा हुआ था। इसमें इसके पहले द्विवेदी युग में जब छायावादी कवि कहता है तो वो मानवीकरण कर देता है।
हम्म हम्म।
यहाँ वर्णनात्मकता है कि दिवसावसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही संध्या सुंदरी धीरे धीरे धीरे।
जी। जी। क्या खूब।
तो ये जो दिवस, दिवस का अवसान समीप था, वही शब्द यहाँ दिवसावसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही संध्या सुंदरी, यहाँ संध्या जो है सुंदरी हो जाती है।
जी। वो सुंदरी। जी जी।
और पंत में यह अभिव्यंजना शिल्प शब्दों के प्रति सजगता कुछ ज़्यादा ही थी। उनका बिंब और प्रतीकात्मकता उनकी कविताओं में साया, सायास लाया गया था।
जी।
और उन्होंने पल्लव जो उनका पहला प्रयोग था पल्लव में, उसमें उन्होंने कई व्याकरणिक बदलाव भी किया जो कि लोगों के बीच प्रचलित तो नहीं हुआ, लेकिन शब्दों पर उनका एक कसाव था, शब्दों के प्रति उनकी सजगता थी।
जी।
तो इसीलिए मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि छायावादी कवियों ने शब्द चयन किया, शब्द निर्माण किया, शब्द विन्यास किया और इसी को आ, मतलब अगर आप रू आपने अभी बात कही थी कि रूप सज्जा जैसी बात अभी आ गई थी कि वो अपनी सजावट करते थे, ये सजगता जो है सजाने वाली, वो उन्हें राविंद्रिक एक प्रभाव कहिए, या क्योंकि राविंद्रिक प्रभाव इसलिए कह सकते हैं कि रविंद्र को 1913 में नोबेल मिल गया था और वहाँ मानवीकरण कविताओं में रविंद्र संगीत में मिलता है।
जी। जी जी। जी जी। हम्म हम्म। जी। मिलता है।
तो यह जो इन्हों इनको बड़े-बड़े कवियों के बारे में, फिर विदेशी कवियों से भी प्रभावित हुए, वर्ड्सवर्थ, टेनिसन, इन सबसे, लेकिन रविंद्र के साथ जो उनका मैंने एक दे आ, मतलब अभी ध्यान में आता है कि अभी मैंने एक कविता आपको बताए कविता बताई कि प्रथम रश्मि का आना रंगिनी तूने कैसे पहचाना, तो जो है तुम्ही केमन करे गान करो हे गुनी।
जी। जी। पहचाना। गुनी অবাক হয়ে শুনি।
तो ये जो एक रहस्यात्मक प्रकृति का गुण है कि कैसे अवाक हो जा रहा है और कवि वहाँ भी अवाक हो जा रहा है कि पक्षियों को कैसे पता चल जा रहा है कि किरणें आने वाली हैं, सूरज आने वाला है।
हम्म हम्म। जी।
तो उसमें एक शब्द है विहंगिनी। मैं एक शब्द, कई शब्द हैं, विहंगिनी शब्द जो है वो निर्माण किया हुआ है।
विहंगिनी।
विहग का शब्द का अर्थ है, होता है सूर्य और पक्षी, और उसमें नी जब उन्होंने आ, लगा दिया तो प्रत्यय से वह एक स्त्री स्त्रीलिंग शब्द होकर वह पक्षी, पक्षियों का जो गाना है वह सूर्य की तरह जगाने वाला भी है।
जी जी जी। जी जी। जी जी। यहाँ पर जी जी जी।
तो ये जो विहग, विहगिनी बना कर मैं कह रही हूँ कि शब्द निर्माण है। और इसी तरह उन्होंने तरुवासिनी, बहुदर्शिनी इसी कविता में आगे कहा है, इस्तेमाल किया है।
इनका भी इस्तेमाल किया है। एक और आयाम है यहाँ पर, जी, बिंब बन रहे हैं।
तो इसमें बिंब है, इसमें बिंब बन
एक और आयाम है यहाँ पर मैं रीता जी से पूछना चाहूँगी, वो ये है कि पुरानी और नई सभ्यताओं का तालमेल भी उभर कर सामने आता है अगर हम सुमित्रा नंदन पंत की कृतियों की अगर हम बात करें, और उन्होंने भौतिकवाद और आध्यात्म के जुड़ाव पर बड़ा जोर डाला था।
बिल्कुल।
जी जी।
इस पर आपसे जानना चाहूँगी, फिर मंजू जी से भी।
जी जी।
रीता जी बताइए।
हाँ जी, तो ऐसा है कि उनके साहित्यिक यात्रा में, पंत जी की साहित्यिक यात्रा में तीन पड़ाव हैं।
जी।
एक तो है छायावाद और फिर सामाजिक आदर्शों से प्रेरित प्रगतिवाद और इसके बाद अध्यात्मवाद, क्योंकि वो अरविंद के अध्यात्म से बहुत प्रभावित थे।
प्रभावित रहे।
तो इन इन धाराओं में चलकर ही उन्होंने अपने साहित्य की रचना की, अपने काव्य की रचना की और उनका ये कहना था कि अध्यात्म का और विज्ञान का, भौतिकतावाद का और अध्यात्म का समन्वय बहुत ही आवश्यक है।
जी जी। भौतिकवाद और आध्यात्म, जी। आवश्यक है।
उन्होंने कहा कि भौतिक विज्ञान हमें ज्ञान का प्रकाश तो देता है, हमें भौतिक विज्ञान सभ्य बनाता है, किंतु संस्कृति नहीं प्रदान करता। तो ये संस्कृति प्रदान करती है हमें अंतर की ज्ञान की पिपासा।
जी।
तो वो अंतर का ज्ञान पंत जी का कहना था कि प्राचीन साहित्य में बहुत अधिक मिलता है, वो संस्कृति प्राचीन साहित्य में मिलती है। उन्होंने ये भी कहा कि भौतिक विज्ञान जो है वो हमें प्रकाशित तो करता है, बाहर से प्रकाश देता है, लेकिन अंतर का प्रकाश जो हमें चाहिए वो हमारे अंतर के मूल्य प्रदान करते हैं। और उनका यही कहना था कि भौतिकतावाद और अध्यात्म का समन्वय बहुत आवश्यक है। और उन्होंने ये पूरे जोर देकर कहा कि आने वाले समय में इन दोनों का समन्वय होकर ही आगे लोग बढ़ेंगे।
बातें इतनी हो रही हैं तो मन करता है कि कुछ कविताएँ भी हों, रस आ जाए कार्यक्रम में। तो रीता जी से मैं अनुरोध करूँगी कुछ पंक्तियाँ अगर कवि की हमारे साथ साझा करें।
अच्छा, तो मैं मैं एक छोटी छोटी कविता पढ़ती हूँ, फिर अगर आप कहेंगे तो एक और कविता प्रिय है, उसकी कुछ पंक्तियाँ या पदबंध बता दूँगी।
जी जी।
तो जो एक कविता मुझे पसंद है, मैं नहीं चाहता चिर सुख। तो वो कहते हैं, लिखते हैं, मैं नहीं चाहता चिर सुख, मैं नहीं चाहता चिर दुख, सुख दुख की खेल मिचौनी, खोले जीवन अपना मुख। फिर वो कहते हैं, सुख दुख के मधुर मिलन से यह जीवन हो परिपूर्ण, फिर घन में ओझल हो शशि, फिर शशि से ओझल हो घन।
क्या बात,
बहुत अच्छा।
आगे, जग पीड़ित है अति दुख से, जग पीड़ित रे अति सुख से, मानव जग में बंट जावे सुख दुख से और दुख सुख से।
क्या बात,
अविरत दुख है उत्पीड़न, अविरत सुख भी उत्पीड़न, दुख सुख की निशा दिवा में सोता जगता जग जीवन। अंतिम पदबंध में वो कहते हैं, यह सांझ उषा का आँगन, आलिंगन विरह मिलन का, चिरहास अश्रुमय आनंद रे इस मानव जीवन का।
क्या खूब।
तो ये उनकी एक छोटी कविता थी।
सौंदर्य बोध
बहुत अच्छा, बहुत
किस तरह से फूट फूट कर
एक एक उनकी थोड़ी लंबी
फूट फूट कर
सामने आता है।
कविता है, परंतु उसके दो पदबंध बता
हाँ।
जी
देती हूँ, शुरू का और अंतिम का, उससे कुछ कविता का अंदाज़ा लग जाएगा, जिसमें उन्होंने कहा, आह धरती कितना देती है।
जी।
बहुत खुश होके कहते हैं, मैंने छुटपन में छिपकर पैसे बोए थे, सोचा था पैसों के प्यारे पेड़ उगेंगे, रुपयों की कलदार मधुर फसलें खनकेंगी और मैं फूल फल कर मोटा सेठ बनूँगा। पर बंजर धरती में एक न अंकुर फूटा, बंध्या मिट्टी ने न एक भी पैसा उगला। सपने जाने कहाँ गए, कब धूल हो गए, मैं हताश हो बाट जोहता रहा दिनों तक। बाल कल्पना के अपलक पावड़े बिछाकर मैं अबोध था, मैंने गलत बीज बोए थे, ममता को रोपा था, तृष्णा को सींचा था। फिर वो कहते हैं, अर्धशती हहराती निकल गई है तब से, कितने ही मधुपतझर बीत गए अनजाने, ग्रीष्म तपे वर्षा झूली शरदें मुस्काई, सी सी कर हेमंत कपे तरुझरे खिले वन, और जब फिर से गाढ़ी ऊदी लालसा लिए, गहरे कजरारे बादल बरसे धरती पर, मैंने कौतूहलवश आँगन के कोने की गीली तह को यूँ ही उंगली से सहलाकर बीज सेम के दबा दिए थे मिट्टी के नीचे, भूखे अंचल में मणिमाणिक बाँध दिए हों, मैं फिर भूल गया इस छोटी सी घटना को, और बात भी क्या थी जिसे याद रखता मन। किंतु एक दिन जब मैं संध्या को आँगन में टहल रहा था, तब सहसा मैंने देखा, उससे हर्ष विमूढ़ हो गया मैं विस्मय से। ओह, समय पर उनमें कितनी फलियाँ फूटी, कितनी सारी फलियाँ, कितनी प्यारी फलियाँ, पतली चौड़ी फलियाँ, उफ उनकी क्या गिनती। लंबी लंबी अंगुलियों सी, नन्ही नन्ही तलवारों सी, पन्ने के प्यारे हारों सी, झूठ न समझे चंद्रकलाओं सी नित बढ़ती। सच्चे मोती की लड़ियों सी ढेर ढेर खिल, झुंड झुंड झिलमिल कर कचपचियाँ तारों सी।
क्या बात,
आह, इतनी फलियाँ टूटी जाड़ों भर खाई, सुबह शाम वे घर घर पकी, पड़ोस पास के जाने अनजाने सब लोगों में बंटवाई। बंधु बांधवों मित्रों अभ्यागत मंगतों ने जी भर भर दिन रात मोहल्ले भर ने खाई। कितनी सारी फलियाँ, कितनी प्यारी फलियाँ। अंतिम पद बंद में वो कहते हैं, यह धरती कितना देती है, धरती माता कितना देती है अपने प्यारे पुत्रों को। नहीं समझ पाया था मैं उसके महत्व को बचपन में, छिह स्वार्थ लोभवश पैसे बोकर रत्न प्रसवनी है वसुधा, अब समझ सका हूँ।
बिल्कुल।
इसमें सच्ची समता के दाने बोने हैं, इसमें जन की क्षमता के दाने बोने हैं, इसमें मानव ममता के दाने बोने हैं, जिससे उगल सके फिर धूल सुनहली फसलें, मानवता की जीवन श्रम से हंसे दिशाएँ।
क्या बात, दाने बोने हैं।
हम जैसा बोएँगे वैसा ही पाएँगे।
क्या खूब आपने कहा। और यहाँ पर मंजू सी से मैं मुखातिब होना चाहूँगी,
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
जी जी।
पूछना चाहूँगी कि एक साक्षात्कार में मैंने ऐसा सुना था, पंत जी कह रहे थे कि रूप और भाव में उन्होंने हमेशा ही एक बहुत ही गहरा नाता पाया है और ये परिलक्षित होती है उनकी रचनाओं में। तो आपसे भी सुनना चाहूँगी, आपकी एक कोई बहुत पसंदीदा कृति और आप इस पर कुछ प्रकाश डालना चाहेंगी?
हाँ, मैं मैंने थोड़ी सी चर्चा ये की थी, मैं बताना चाहती हूँ कि रविंद्रनाथ को गांधी जी कहा करते थे कि गुरुदेव आपको तैयार होने में इतनी देर क्यों होती है? तो वो कहते थे कि इतनी साज सज्जा आप क्यों करते हैं? तो गुरुदेव ने कहा कि मैं फूलों की तरह दिखना चाहता हूँ, जो लोगों का परोपकार और कुछ कर नहीं सकता, सुंदर दिखता है तो लोगों का मन खुश हो जाता है, शांत हो जाता है, उसके उनके बहुत सारे तनाव कम हो जाते हैं।
कम हो जाते हैं।
यानी कि सुंदरता, वो जो सौंदर्य है वह एक फूलों का सौंदर्य एक प्रकार का परोपकार है।
क्या बात,
तो रविंद्रनाथ से पंत जी को अगर मैं तुलना कर रही हूँ, ऐसा लिखा नहीं है कहीं, लेकिन वह भी केश विन्यास और अपने सौंदर्य विन्यास में रहते थे।
जी। हम्म हम्म।
और यह मैं कहना चाहती हूँ कि वे इतने सजग थे उस मायने में कि वे सुंदर दिखें, यानी हो सकता है कि उनका भी ध्यान हो कि लोग, लोगों का भाव उनको देखकर बिल्कुल अच्छा अनूठा लगे, उन्हें सुन खुशी हो। और इस तरह की जो एक प्रवृत्ति होती है उस व्यक्ति को अपनी रचनाओं में भी उतनी ही सजगता होती है।
हम्म हम्म।
तो उन्होंने जो ये जो रूप और भाव कह रही हैं, तो कविता के अर्थ में रूप जो है कविता के की के अभिव्यंजना शिल्प और कविता के अभिव्यंजना शिल्प को दर्शाता है, जो कि थोड़ी सी चर्चा मैंने पहले की थी।
जी। जी।
तो मैं ये एक कविता पढ़ना चाहूँगी जिसमें कि आप देखिए कि भाव को किस तरह से रूपायित करने की कोशिश करते हैं पंत, और वहीं पर शब्दों के प्रति इतने ईमानदार होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और सच सच तो ये है कि यह एक बात निकल कर आती है कि कविता जो है साधारण जो भाषा है वहीं से जन्म लेती है।
बिल्कुल।
साधारण भाषा को इस तरह कवि विन्यस्त करता है, सजाता है कि उससे असाधारण अर्थ निकलने लगता है और शाश्वत एक चमत्कार पैदा होता है।
हम्म हम्म।
इसलिए कविता को चमत्कृत करने वाली अभिव्यंजना कही जाती है कि कविता जो है तो इसमें है।
हम्म हम्म। हम्म, कार्यक्रम जी, कार्यक्रम धीरे-धीरे जैसे परवान चढ़ रहा है तो समय भी हम समेटेंगे, तो इस कविता के साथ ही बिल्कुल, बिल्कुल मैम,
हाँ जी बिल्कुल। तो मैं एक कविता शांत स्निग्ध नौका विहार, बहुत प्रसिद्ध कविता है।
क्या बात। जी।
धरती कितना देती है जो हमने सुना, उसमें देखिए कि भौतिकवाद से ऊपर उठकर किस तरह से हमें मानवता के गीत गाने हैं और मानवता के लिए रत्न प्रसवनी धरती को किस तरह से हमें समझना है और उसको सम्मान देना है।
जी।
तो नौका विहार में भी वे एक गंगा को, जल को, चांदनी को किस तरह से रूपायित करते हैं और उससे हमारा संबंध कैसे बनता है।
जी मैम।
शांत स्निग्ध ज्योत्सना उज्ज्वल, अपलक अनंत नीरव भूतल, सैकत सैया पर दुग्ध धवल, तनवंगी गंगा ग्रीष्म विरल, लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल, तापस बाला सी गंगा। तापस बाला सी गंगा, कल शशिमुख से दीपित मृदु करतल, चांदनी रात का प्रथम प्रहर, हम चले नाव लेकर सत्वर, सिकता की सस्मित सीपी पर। यह है उनका रूप, भाव को रूप देना कि सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्सना रही विचर।
क्या बात। जी।
मोती की जो ज्योत्सना जो है वो विचर रही है, उसकी जो किरणें हैं। लो पालें बंधी खुला लंगर। इतना तो उन्होंने प्राकृतिक वर्णन किया, लेकिन इससे हम मानव को क्या मिल रहा है और मानव जीवन को क्या उससे ग्रहण करना है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ज्यों-ज्यों लगती है नाव पार, उर्मे आलोकित शत विचार। इस धारा सा ही जग का क्रम, शाश्वत इस जीवन का उद्गम, शाश्वत है गति शाश्वत संगम, शाश्वत नभ का नीला विकास, शाश्वत शशि का यह रजत हास, शाश्वत लघु लहरों का विलास। हे जगजीवन के कर्णधार, चिर जन्म मरण के आर पार, शाश्वत जीवन नौका विहार। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, जीवन का यह शाश्वत प्रमाण, करता मुझको अमरत्व दान। तो ये जो हमेशा पंत की यात्रा जो रही वह केवल काव्य का विकास नहीं, उनके वैयक्तिक विकास और वैश्विक विकास की ओर उनका लक्ष्य रहा और हमेशा शाश्वतता के प्रति उन आग्रही रहे वे।
क्या बात, क्या बात। जी।
तो आप ऐसी हर कविता में आ, भले ही शुरुआत की कविता और अंत की कविता की बात हम अध्ययन में करते हैं, पर मूल रूप से वो शाश्वत के गायक थे।
जी, जी। हर कविता में जी।
शाश्वत गान उनका था, मानवता के शाश्वत गायक।
अगर कुछ शाश्वत है तो वो केवल प्रकृति है। प्रकृति से ही हमें मिलता है अमरत्व का दान, और पंत की कविताओं में बार-बार ये बात उभर कर सामने आई है। आज की इस चर्चा में सब कुछ समेटना तो संभव नहीं था, लेकिन जितना भी हो हम सब ने मिलकर चर्चा की सुमित्रा नंदन पंत पर। पंत प्रेमी यहाँ तीन लोग उपस्थित स्टूडियो में, मंजू रानी सिंह, रीता भट्टाचार्य और मैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।